बंधुओं, आज के इस वैश्विक Hindurashtra अधिवेशन के अंतिम उद्बोधन सत्र को अभी हम प्रारंभ करते हैं। इस वर्ष इस वैश्विक Hindu राष्ट्र महोत्सव में पूरे विश्व से, अनेक जगहों से, अनेक राज्यों और जिलों से हिंदुत्वनिष्ठ सहभागी हुए हैं। हिंदुत्वनिष्ठों का यह अभूतपूर्व सहभाग ये Hindurashtra की निश्चिति हमें करवाता है। और इस महोत्सव में जो हम पिछले 7 दिन से यहाँ पर उपस्थित हैं, तो अनेक लोगों ने एक दूसरे से बातचीत की, यहाँ के वातावरण में आप रहे, इस Hindurashtra अधिवेशन में सहभाग लिया, सनातन आश्रम में आप गए, तो आपने जो अनुभव किया है इस अधिवेशन में, आपने बहुत कुछ बातें हिंदुत्वनिष्ठों के मार्गदर्शन से सीखी है, तो इस प्रकार से आपने क्या अनुभव किया है, तो वो कुछ हिंदुत्वनिष्ठ अपना मनोगत यहाँ पर व्यक्त करने वाले हैं। अब मैं Bihar के Hindu पुत्र संगठन के प्रदेश अध्यक्ष श्री Avinash Kumar Badal, इनसे विनती करता हूँ कि वे कृपया मनोगत व्यक्त करने हेतु व्यासपीठ पर आएँ।
आर्य सनातन वैदिक Hindu धर्म की, Hindu धर्म की।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए। सर्वप्रथम इस पवित्र भूमि को नमन करता हूँ, व्यासपीठ को प्रणाम करते हुए गुरुदेव के चरणों में सादर प्रणाम समर्पित करता हूँ। यहाँ उपस्थित देवतुल्य जितने भी हिंदुत्वनिष्ठ हमारे साथी यहाँ पे आए हैं, जो अलग अलग क्षेत्र में परिस्थिति भले अनुकूल बार बार कही जा रही है, लेकिन हिंदुस्तान में हिंदुओं के लिए अगर आवाज़ उठानी पड़ रही है तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं अनुकूल नहीं प्रतिकूल परिस्थिति में हमारे कार्य करने वाले Hindu वीरों को मैं प्रणाम करता हूँ। Bihar की धरती से आया हूँ, वो Bihar जिसने अपने इतिहास को भुला दिया। और चूँकि पॉलिटिकल मंच नहीं है, लेकिन एक ऐसा समय है, आज के समय में कुछ राजनीतिक बदलाव होने के कारण आज हम सभी लोग मुखर होकर के कुछ बात कर पा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये परिस्थिति निश्चित रूप से बनी है। मतलब एक हमारी जो दुनिया थी उसमें सेकुलरिज्म ही केवल भरा हुआ था। 2012 में ज़बरदस्ती मेरे घर में सनातन प्रभात पहुंचाया गया। बार बार मना करने के बाद भी मेरी पत्नी बार बार बोलती थी कि एक दीदी आती हैं रोज़, तो हमके कुछ ले लो भाई, ऐसे आती होंगी। तो मेरा कभी उसमें ध्यान नहीं रहा। पैसा कमाना एकदम क्या कहें, जैसे कि प्रचंड स्तर के जो है सेकुलर थे हम, और मुसलमानों से बड़ी मित्रता थी हमारी, और लगातार कई वर्षों तक उन लोगों के बीच में रहा हूँ। मुझे कोई कत्ल खाना, कसाई खाना या बाकी चीज़ों से कोई लेना देना नहीं था। उस समय मैं मांसाहार भी सेवन करता था। संजोग हुआ कि सनातन प्रभात की पत्रिका हमारे घर में आई और मेरा जीवन बदल गया।
पहली बार सनातन प्रभात के माध्यम से लगा कि हिंदुओं को कहीं प्रताड़ित भी किया जा रहा है, अन्यथा कश्मीर के अलावा कोई दूसरी बात मुझे नहीं पता थी। और सनातन प्रभात के माध्यम से मैंने इस चीज़ को जाना। hindujagruti.org पर उस समय न्यूज़ आया करता था, मैं उसको पढ़ता था और बढ़िया मोबाइल भी नहीं था उस टाइम में, लेकिन फिर भी जैसे तैसे। फिर 2014 में मैंने सनातन के नाम को, जब सनातन की बात करता था तो चौक चौराहे, पान दुकान पर पान खाते समय, किसी भी टाइम में सनातन का मतलब लोग कहते थे कि मतलब नई व्यवस्था फिर तुम बनाने के लिए निकल गए, ऐसा करके लोग बोला करते थे। सनातन के नाम से समूह बनाना, उसको चलाना। बाद में फिर चूँकि ये एक सात्विक मंच है जिसके योग्य मैं अभी तक इतने दिनों में अपने आप को नहीं बना पाया हूँ, वो तो ईश्वर की कृपा है, भगवती का आशीर्वाद और मुझे ये मंच उपलब्ध हो पाया है और मैं यहाँ आ पाया हूँ। तो सनातन की बात और सनातन का जो चरित्र है निश्चित रूप से यहाँ आने के बाद, आश्रम में आने के बाद मुझे दिखा। अगर ये संस्कार हमारे जितने भी Hindu घर हैं उनके घर में जितनी सहजता से यहाँ हमारी बहनें, माताएं, हमारे लोग, हमारे भाई आकर काम कर रहे हैं और अलग अलग जगह से लोग आए हुए हैं, मुझे लगता है कि आधा से ज़्यादा लोग का अभी तक एक दूसरे से परिचय नहीं हुआ होगा, लेकिन ऐसे करके मुस्कुरा कर सीताराम जरूर हुआ होगा। तो यही Hindurashtra की शुरुआत है कि हमें एक ऐसा जगह मिला जहाँ से हम सहज भाव से एक दूसरे से मिल रहे हैं। जो परिस्थिति है आज देश में, टी राजा सिंह भैया ने बड़ी अच्छी बात कही, संगठन के नाम पर बटने से नहीं होगा। बड़े बड़े संगठन और छोटे छोटे संगठन की बात नहीं है। हर एक व्यक्ति अपने अपने क्षेत्र में जो हिंदुनिष्ठ है वो कुछ न कुछ कार्य कर रहा है, और कोई बड़ा से बड़ा लेवल का काम करने वाला हो या छोटा से छोटा लेवल का काम करने वाला हो, उसका संघर्ष को हम कमतर नहीं आंक सकते हैं। हम लोगों के अंदर जो ये भावना, आज इस हॉल में हम बैठे हैं, आज इस सभागार में बैठकर जिस तरीके हम एक दूसरे की जात पात, एक दूसरे के संगठन की व्यवस्था को नहीं जानकर केवल हम सभी लोग हिंदुनिष्ठ हैं, इस बात को जानकर एक दूसरे के साथ बैठे हैं और मुस्कुराकर अभिवादन कर रहे हैं। अगर यहाँ से हम सभी लोग निकलकर इस प्रकार का माहौल अपने समाज में अगर बनाए तो निश्चित रूप से बदलाव होगा। और मुझे 2 मिनट और मैं लूँगा। कुछ मुख्य बात है कि हम हिंदुत्व को बढ़ावा तभी दे सकते हैं जब, जैसे एक नैरेटिव बनाया जाता है कि धर्मांतरण के लिए कुछ विषय होता है, या मिशनरी जो काम कर रही है वो जैसे धर्मांतरण लोभ के माध्यम से करा रही है, वो लोभ के माध्यम से धर्मांतरण कराकर हमारे लोगों को अगर धर्मांतरित करा सकता है तो हम लोभ नहीं, हमारा धर्म दान को आज से नहीं शुरू से मानता है। Dadhichi ने अपना शरीर ही दान कर दिया था, तो हम उनकी संतान हैं और हमारे माध्यम से या संगठन के माध्यम से अगर समाज को लगे कि कोई लाभ नहीं है तो फिर मुश्किल है हर एक प्रत्येक व्यक्ति से जुड़ना। लाभ आध्यात्मिक हो, अन्नदान का बात हो, रक्तदान का बात हो, मेडिकल हेल्प की बात हो, मंदिरों की व्यवस्था की बात हो, हमारे प्रत्येक संगठन को एक ऐसी व्यवस्था बनानी पड़ेगी जिसके माध्यम से हमारे समाज के लोगों को लगे कि भाई ये जो 10, 20, 50, 100 लोगों का संगठन है वो हमारी ज़रूरत है, हमारी मजबूरी है, इसके बिना हमारा समाज सुरक्षित नहीं रह पाएगा। हमारी टीम हिंदुत्व का काम करने के साथ साथ सनातन सेवा संस्थान के नाम से एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट चलाती है। सनातन नाम मेरे से ऐसा जुड़ा कि मेरे दुकान का नाम भी सनातन है, हर चीज़ में मैं सनातन को रखता हूँ। सनातन सेवा संस्थान के तहत मेडिकल हेल्प हर वर्ग के लोगों, गरीबों को, दलितों को, ऐसा नहीं, Hindu समाज के प्रत्येक व्यक्ति को मिलता है। जो भी हमारा उद्देश्य है उस उद्देश्य को लेकर हम ये प्रयास करते हैं कि हम अन्नदान के माध्यम से और रक्तदान के माध्यम से लोगों को जोड़ सकते हैं। Hindu भगवाधारियों के माध्यम से अगर रक्त लोगों को मिलेगा तो हमारा समाज हमारे लिए कुछ न कुछ भावना निश्चित रूप से रखेगा। बहुत बहुत धन्यवाद धैर्यपूर्वक सुनने के लिए। सीताराम।